दोस्तों, इस कहानी में हम zombie apocalypse के टाइम train में फंसे कुछ लोगों को देखेंगे। अब देखना यह है, इनमें से एंड तक कौन कौन सर्वाइव कर पाता है। दोस्तों, कहानी अच्छी है, इसलिए एंड तक बने रहे। कहानी के शुरू में हम एक ट्रक ड्राइवर को देखते हैं, जो कि अचानक एक हिरन को टक्कर मार देता है, जिससे उसे लगता है वो हिरन मर चुका है। पर उसके वहाँ से जाने के बाद वो हिरन फिर से उठ जाता है और हम देखते हैं वो हिरन एक इन्फेक्टेड है। खैर, इसके बाद हम सियोक ऊ को देखते हैं, जो कि एक फाउंड मैनेजर होता है। वो अपने काम में बहुत ही बिज़ी रहता है, इसलिए वो अपने फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाता। पर उसका एक बेटी है, जिसके नेम सुआन है, और कल उसकी बेटी की बर्थडे होता है। इसके बाद वो घर आता है, वो अपनी बेटी के लिए एक गिफ्ट लाता है, पर उसका बेटी खुश नहीं लग रही थी, क्योंकि सेम गिफ्ट उसे लास्ट क्रिसमस के टाइम भी दिया गया था। सियोक इधर थोड़ा शर्मिंदा होता है। सुआन बुसान अपनी मम्मी के पास मिलने जाना चाहती थी, इसलिए सियोक सुआन को अपने साथ स्टेशन ले जाने लगता है। रास्ते में वो कुछ एंबुलेंस को देखता है, पर वो इस पर इतना गौर नहीं करता। इसके बाद हम बुसान जाने वाले train को देखते हैं। वह एक बेसबॉल टीम होता है, जिन्हें उनकी टीम का चीयर लीडर थी, और वही योंग नाम का लड़का उसकी बॉयफ्रेंड थी। वह एक ट्विन सिस्टर और एक हस्बैंड वाइफ भी था। उनका नाम सांग और सांग कियोंग है। तभी train में एक घायल लड़की आती है, पर कोई उस पर ध्यान नहीं देता। अब train भी चालू हो चुका था। सुआन train के बाहर कुछ नोटिस करता है, पर वो सियोक के इस बारे में कुछ नहीं बताती। दूसरी तरफ़ हम उस घायल लड़की को देखते हैं। उसकी पैर में किसी के काटे जाने का निशान थे। सुआन जब बाथरूम जाने के लिए आती है, तब वो वहाँ एक आदमी को देखती है। वो आदमी बोल रहा था कि सब मर गए। तभी हम उसी घायल लड़की को देखते हैं, जो कि चलते चलते अचानक ही गिर जाती है। train की एक स्टाफ उसे देखती है और वो बिना कुछ सोचे समझे मेडिकल इमरजेंसी के लिए कॉल करती है। दूसरी तरफ़ टीवी में लोगों को एक दूसरे को काटते हुए देखकर train के लोगों को लगता है कि शायद पूरी शहर में दंगे हो रहे हैं और हम उस स्टाफ को देखते हैं जिसपे वो लड़की अचानक ही हमला कर देती है और वो पीठ पे उस zombie लड़की को लेके उस बेसबॉल टीम वाले बॉगी में आ जाती है। वो वहाँ के सभी पे हमला कर देती है। वो स्टाफ भी जल्दी ही zombie में तब्दील हो जाती है और वो भी सभी को काटने लगती है। इस तरफ़ सियोक अपनी बेटी को ढूंढ रहा था, तभी वो भी train की इस हालचाल को नोटिस करता है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, पर वो लोगों को एक दूसरे को काटते हुए देखकर अपनी बेटी को वहाँ से जल्दी से ले जाने लगता है और उसके पीछे बहुत सारे ज़ॉम्बीज भी आने लगते हैं। वहाँ सांगवा पे भी एक zombie हमला कर देता है और सभी किसी तरह बचते हुए वहाँ से बचाते हैं और गेट को बंद कर देते हैं, पर zombie शांत नहीं हो रहे थे, इसलिए वो लोग गेट में पेपर चिपका देते हैं, जिससे वो ज़ॉम्बीज उन्हें देख नहीं पाते और शांत हो जाते हैं। खैर, इसके बाद train जब एक स्टेशन के ऊपर से आ रहा था, तब train में मौजूद सभी लोग देखते हैं उस स्टेशन में भी हर एक लोग एक के बाद एक zombie में बदल रहे थे। न्यूज़ में हमें बताया जाता है कि इस वक्त पूरा शहर का हालत खराब है, लोग एक दूसरे को मार रहे हैं। इसके बाद train में सभी पैसेंजर को बताया जाता है train सीधा डायजोन नाम के स्टेशन में रुकेगा, क्योंकि वह पैसेंजर्स की सुरक्षा के लिए आर्मी बुलाया गया है। ये सुनकर सीईओ अपनी कंपनी के सीईओ को कॉल करता है। वो सीईओ को बताते हैं डायजोन स्टेशन पे आर्मी पहुँच तो गए हैं और आर्मी सभी पैसेंजर को अलग से क्वारंटाइन कर देंगे। इसलिए सीईओ अपने बॉस से उसे और उसकी बेटी को वहाँ से निकलने को रिक्वेस्ट करता है। इसलिए सीईओ उन्हें मेन गेट से ना निकल के ईस्ट की गेट से निकलने को कहता है। पर हम देखते हैं वाह वो आदमी भी था और शायद उसने उसकी बात सुन लिया है। खैर इसके बाद train जब डाइजन स्टेशन आता है तो उन्हें बाहर कोई भी नहीं दिखता। पूरा स्टेशन में सन्नाटा छाया हुआ था। सभी लोग train से उतर के स्टेशन से बाहर जाने लगते हैं। पर अजीब बात तो ये थी कि उन्हें वह आर्मी का नामो निशान भी नहीं दिख रहा था, पर फिर भी वो लोग आगे बढ़ रहे थे। सीईओ की तरफ अपनी बेटी को लेकर सीईओ की कहे गए ईस्ट की तरफ वाले गेट की तरफ जाने लगते हैं। तभी वो आदमी भी उनके पीछे आने लगता है तो सीईओ उसे अपने साथ ना आने को कहता है। वो आदमी सीईओ को कहता है कि उसने उसे कॉल पे बात करते हुए सुना है, वो इस रास्ते से जाके बच जाएगा। ये सुनकर सुअन बाकी लोगों को भी अपने साथ लाने जाता है, पर सीईओ उसे रोकता है और कहता है इस हालत में हमें बस अपने बारे में सोचना चाहिए। ये सुनकर सुअन को बुरा लगता है और वो सीईओ को सिर्फ अपने बारे में सोचने वाला आदमी कहती है। इसके बाद हम बाकी लोगों को देखते हैं जिन्हें अपने आसपास कुछ अजीब महसूस हो रहा था और इस तरफ सीईओ के पास वो आदमी किसी को देखता है और हेल्प के लिए उसके पास भागने लगता है बिना कुछ सोचे समझे ही। दूसरी तरफ बाकी सब लोग जैसे स्टेशन से बाहर निकलते हैं तो उनपे कुछ आर्मी ज़ॉम्बीज हमला कर देता है और इस तरफ सीईओ को भी उसका कंपनी का सीईओ कॉल करके बताता है कि उसके अपने आदमियों के साथ बात नहीं हो पा रहा है। तभी सीईओ देखता है वो आर्मी इन्फेक्टेड है और उस पे भी बहुत सारे आर्मी ज़ॉम्बीज हमला कर देते हैं। तभी सुवान पे भी एक ज़ॉम्बी हमला करने वाला होता है पर सांगवा उसे बचा लेता है। सियोक भी किस तरह ज़ॉम्बीज से बचते हुए बाकियों के पास आता है और गेट को बंद करने लगता है। इस तरफ बचे हुए लोगों पे भी ज़ॉम्बीज हमला कर देते हैं, जिससे सुवान और सांग्यों कुछ लोगों के साथ बाकी पैसेंजर से अलग बॉगी में उठते हैं। बाकी पैसेंजर के बॉगी में एक आदमी train के स्टाफ को कहता है तुम्हें किसका इंतजार है, हमें यहाँ से ले चलो। जीनी जब अपने दोस्तों के लिए रुकने को कहता है तो वो आदमी उसे धक्का मार देता है। दूसरी तरफ ज़ॉम्बीज गेट को तोड़ देते हैं और उनके पीछे आने लगते हैं। अब train भी चालू हो चुका था। योंग के दोस्तों पे भी ज़ॉम्बीज हमला कर देते हैं और उन्हें अपना शिकार बना लेता है। सियोक उसे अपने साथ ले आता है और वो लोग किसी तरह एक बॉगी में चढ़ जाते हैं। train का ड्राइवर कंट्रोल रूम में कॉल करता है तो उसे बताया जाता है कि तुम train को बुसान ले जाओ, वो जगह सेफ है। दूसरी तरफ सुआन और सांगक्योंग बाकी लोगों के साथ जिस बॉगी पे चढ़े थे उस बॉगी पे पहले से ज़ॉम्बीज थे, पर वो लोग चुपके से बाथरूम में घुसने के सोचते हैं और तभी सांगक्योंग को एक ज़ॉम्बी देख लेता है, पर वो ज़ॉम्बीज से बचते हुए बाथरूम में आ जाती है। इस तरफ सभी पैसेंजर को बताया जाता है कि ये train बीच में किसी भी स्टेशन में नहीं रुकेगा, सीधा बुसान में इसे रोका जाएगा। इसके बाद जिनी योंग को कॉल करता है। योंग उसे बताता है कि सब मर गए हैं। सियोक भी अपनी बेटी को कॉल कर रहा था। सांगहुआ जब अपनी वाइफ को कॉल करता है तो फोन सुआन उठाती है। सुआन सांगहुआ को बताती है कि वो लोग बॉगी नंबर तेरह की बाथरूम में फंसे हैं, जहां ज़ॉम्बीज उन पर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं। ये सुनकर तीनों वहां जाने की तैयारी करते हैं। ये तीनों अभी बॉगी नंबर नौ में थे और बाकी लोग भी बॉगी नंबर पंद्रह में थे। इसके बाद तीनों आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं। तीनों किसी तरह पहले बॉगी को क्रॉस कर लेते हैं। इसके बाद दूसरे बॉगी में योंग देखता है ये सारे ज़ॉम्बीज उसका दोस्त थे। सांगहुआ और सियोकी ने भी मारना शुरू कर देते हैं और ज़ॉम्बीज उन पे भारी पड़ रहे थे। तभी train एक टनल में एंटर होता है जिससे अंधेरा छा जाता है और ज़ॉम्बीज भी अचानक शांत हो जाते हैं और इसी मौके का फायदा उठा के तीनों वहां से बच निकलते हैं। अब ये लोग समझ चुके थे कि इन ज़ॉम्बीज को अंधेरे में दिखाई नहीं देता, इसलिए ये लोग अगला टनल आने का वेट करते हैं। टनल आते ही वो लोग इस बॉगी को भी पार कर लेते हैं।
और बाकियों के पास पहुंच जाते हैं। तभी टनल भी पार हो जाता है, इसलिए जल्दी से तीनों बाथरूम में घुस जाते हैं। अब सियोक प्लान बनाता है कि वो लोग अगला टनल आने तक वेट करेंगे। योंग जिनी को मैसेज करके बताता है कि वो और उसके साथ कुछ लोग जल्दी उनके बॉगी में आ रहे हैं। वो ये बात train के स्टाफ को बताता है। वो आदमी ये सुनकर गुस्सा हो जाता है और कहता है वो अपने साथ इतने लोगों को इतने ज़ॉम्बीज के बीच में से बिना इन्फेक्ट हुए कैसे ला रहा है, उनमें से जरूर कुछ लोग इन्फेक्टेड होंगे ही। और वो अपने बातों से वहाँ मौजूद सभी को मैनिपुलेट कर लेता है। इस तरफ सभी लोग train टनल में घुसने के बाद धीरे धीरे आगे बढ़ने लगते हैं, पर एंड में वो पागल सा आदमी रह जाता है और टनल भी खत्म हो जाता है। ज़ॉम्बीज उन पर हमला कर देता है, पर वो लोग किस तरह गेट को क्रॉस कर लेते हैं, पर ज़ॉम्बीज गेट को क्रॉस करने की बहुत कोशिश करने लगते हैं। दूसरी तरफ वो लोग इनके लिए दरवाजा नहीं खोल रहे थे और दरवाजे को लॉक करके रखता है। इस तरफ सांगुआ को एक ज़ॉम्बी काट लेता है, पर वो फिर भी अपनी पूरी कोशिश कर रहा था। योंग अपने बैट से उस कांच के दरवाजे को तोड़ देता है और वो आदमी बॉगी के दरवाजे को भी बंद करने लगता है। इस तरफ सांगुआ काफी थक चुका था और दरवाजा भी टूटने वाला होता है। सांगुआ उसे अपना वाइफ का ख्याल रखने कहता है और वहाँ से ले जाने कहता है। इसलिए सियोक सांग और अपने बेटी को वहाँ से ले जाता है और दरवाजे को भी खोल लेता है, पर उस ट्विंस बहन में से एक लेडी वही रह जाती है और ज़ॉम्बी उस पर हमला करके अपना शिकार बना लेता है। सियोक उस आदमी को एक जोरदार पंच मारता है और वो आदमी सभी से कहता है ये इन्फेक्टेड है और ऐसा कहकर सभी को मैनिपुलेट कर लेता है, जिससे सभी लोग मिलकर उन्हें आगे वाले बॉगी में क्वारंटाइन कर लेते हैं। जिन्हें भी योंग के साथ जाती है। इसके बाद हम उसकी बहन जिसे ज़ॉम्बीज ने ज़ॉम्बीज बना दिया था उसे देखते हैं। शायद उसके दिमाग सटिया गई थी और वो सीधा जाके ज़ॉम्बीज की गेट को खोल देती है, जिससे वह सब खत्म हो जाता है और ये लोग उनकी चीखें सुन रहे थे। दूसरी तरफ ड्राइवर कंट्रोल रूम में फोन करके कहता है कि train अब बुसान पहुंचने वाला है, पर उससे कोई रिप्लाई नहीं मिलता, पर वो फिर भी train को बुसान ले जा रहा था। इसके बाद हम बाकियों को देखते हैं। इन सभी का मुंह लटका हुआ था। तभी सियोक अपनी बेटी से प्रॉमिस करता है कि वो सुआन को अपने मम्मी से जरूर मिलाएगा, पर वो बाथरूम में जाके रोने लगता है। दूसरी तरफ ड्राइवर train को लेकर एक ऐसे स्टेशन में घुसता है जहाँ सब तहस नहस हो रखा था, इसलिए ड्राइवर को train रोकना पड़ता है। इसके बाद ड्राइवर सभी से कहता है आगे रास्ता खराब होने के कारण इस train को आगे नहीं ले जाया जा सकता, इसलिए वो दूसरा train को बुसान की तरफ ले जाएगा। जिस ट्रैक पे train चलेगा वो ट्रैक लेफ्ट की लास्ट ट्रैक है। तभी हम train स्टाफ और वो आदमी को टॉयलेट में बंद देखते हैं, मतलब ये दोनों बच गए थे। इसके बाद ड्राइवर ज़ॉम्बीज से बचते हुए train के लिए निकल पड़ता है। इस तरफ सियोक भी बाकियों को लेकर ड्राइवर की कही गई जगह पे ले जाने लगता है। ड्राइवर भी एक train को ला रहा था। दूसरी तरफ वो आदमी स्टाफ को मरवा कर वहाँ से निकल जाता है। खैर ड्राइवर देखते हैं कि चलते हुए train उसी स्टेशन की तरफ आ रहा है। इस तरफ वो train सीधा आके इनके बगल वाली train को टक्कर मार देता है, जिससे जीनी और योंग सियोक और बाकी लोग उसे अलग हो जाते हैं। जीनी और योंग एक train को पार करने की कोशिश करने लगते हैं। तभी वो वह अपने पीछे ज़ॉम्बीज को लेकर आ जाता है और वो जीनी को ज़ॉम्बीज की तरफ फेंक देता है, जिससे ज़ॉम्बी जीनी को काट लेता है। योंग उस ज़ॉम्बी को पीट के बाहर फेंक देता है और जीनी को पकड़कर रोने लगता है और वो आदमी यहाँ से निकल लेता है। तभी जीनी ज़ॉम्बी बनकर योंग को काट लेता है और सिन सियोक और बाकियों पे शिफ्ट होता है। सियोक बेहोश पड़ा था, पर उसका बेटी उसे किसी तरह उठाता है। सियोक उठकर देखता है एक train उन पर गिरने ही वाला था जिनमें ज़ॉम्बीज लोडेड थे। दूसरी तरफ वो आदमी ज़ॉम्बीज से बचते हुए train की तरफ भाग रहा था। ड्राइवर उसे बचाने के लिए नीचे आता है, पर वो कुछ ज़ॉम्बीज का शिकार हो जाता है।
इस तरफ सियोक अपनी बेटी और सांगक्योंग को वहां से निकाल देता है, पर वो आदमी ज़ॉम्बीज का शिकार बन जाता है। एक तरफ से उसने उन दोनों को बचाने के लिए खुद का सेक्रीफाइस किया है। अब इन तीनों के पीछे ज़ॉम्बीज का एक बहुत ही बड़ा झुंड आने लगता है, पर वो तीनों किसी तरह train में चढ़ जाते हैं। अब ज़ॉम्बीज भी train को एक के बाद एक करके पकड़ लेते हैं, पर सियोक उन्हें train से अलग कर देता है। अब सियोक इंजन केबिन में जाता है। वो आदमी इन्फेक्टेड हो चुका था और वो उन पे हमला कर देता है। सियोक उसे किसी तरह train से बाहर फेंकता है और उसने सियोक को काट लिया था। सियोक दोनों को इंजन केबिन ले जाता है और सांगक्योंग को ब्रेक कौन सा है दिखाता है। फिर वो अपनी बेटी के पास जाता है और उसे कहता है कि वो अपनी माँ से जरूर मिलेगी, पर वो अब अपनी डैड के साथ रहना चाह रही थी। पर सियोक केबिन का दरवाजा बंद करके वहाँ से रोते हुए चला आता है और कुछ देर ऐसे ही रोते हुए अपनी बेटी के बचपन को याद करता है और वो भी zombie बन जाता है। zombie बनते ही वो train से कूद जाता है और इस तरफ सुआन रो रही थी। बुसान पहुंचने पर सांगक्योंग train रोकती है और वह के हालत को इग्नोर करते हुए आगे बढ़ने लगता है। तभी एक स्नाइपर दोनों को गन पॉइंट में ले लेता है और दोनों को zombie समझ के शूट करने वाला होता है, पर तभी सुआन गाना गाने लगती है और वो लोग रुक जाते हैं और उनको रेस्क्यू कर लेते हैं। movie भी यही एंड हो जाता है। दोस्तों अगर आपको Video Pasand Aaye To channel को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लेना। बाकी मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ।